तो अगर आपको भी first time copyright stack मिलता है जो कि आप कोई भी community guideline के किलाफ अप्लोड करते है वीडियो डाउनलोड या website review करते है तो इसमें आपको community guideline का stack मिल जाता है तो मेरा community guideline stack आया है जो कि मैं 2022 में windows activator software के related video में किया था then this time मुझे 2023 में stack आया है तो इसको कैसे remove करना है आपको भी इस तरह का first time stack आता है तो इसको कैसे recover और remove करना है आपका stack तो आप लोग इसमें review में क्लिक करना है तो review में क्लिक करने के बाद आपका सामने आएगा इस तरह का interface इसमें आपको Begin Review में क्लिक करना है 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 ईलिन हैं इसमें क्लिक करने के बाद आप लोग इस नेक्स Susound में क्लिक और क्लीक करने के बाद आपका संबने इस त्पर हब आपको फरस्ट, सेगेंड, I want to appeal and review इसमें क्लिक करने के बाद नीचे I want to, इसमें आपको इस related text टाइप करना है आप जो भी face करते हैं कई issues की related उन लोग को send करना है तो मैं फरस्ट अफल इसमें टाइप करता हूं text को टाइप करना है इसमें टाइप करने के बाद आपको इसमें नीचे submit option में क्लिक कर देना है यूटूब आपको 72 hours के बाद आपको email कर दिया जाएगा आपका problem solve कर दिया जाएगा आपका video restart हो जाएगा and step भी remove हो जाएगा thanks for watching